आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question बोला गया है two capacitor C1 with capacitance 2C, C2 with capacitance C are connected in parallel. They are charged and then battery is removed. So यहाँ पर चार्ज करते हैं, देन बैटरी को रिमूव करते हैं। If a material of dielectric constant K is inserted in C2, then find the final potential across them. तो देखिए यहाँ पर C1, C2 capacitor दिए हुए हैं। C1 का capacitance है 2C, C2 का capacitance है C, ठीक है। और इनको क्या करते हैं, पहले चार्ज करते हैं parallel में, और ये दोनों parallel में कनेक्ट हैं, इनको पहले चार्ज करते हैं। तो C1 के ऊपर कितना चार्ज आएगा, Q1 बराबर Q बराबर CV होता है, तो 2C इंटू वी हो गया। दोनों के अक्रॉस अभी पोटेंशियल V रहेगा क्योंकि दोनों parallel में कनेक्टेड है। Q2 क्या हो जाएगा, C2 मल्टीप्लाइड बाय V यानी कि CV, ठीक है। तो टोटल चार्ज जो होगा इस पूरे सिस्टम का वो क्या होगा, Q1 प्लस Q2 होगा। दोनों को ऐड करिए तो थ्री सी वी हो गया, ठीक है। तो ये चार्ज टोटल जो होगा ये आपका कंजर्व रहेगा। अब आपने बैटरी हटा दी, बैटरी हटाने के बाद ये आपका टू सी बचेगा और ये आपका capacitor C बचेगा। इसने एक dielectric constant K को इंसर्ट किया है C2 में। C2 हमारा कौन सा है, नीचे वाला है, यानी कि C। इसमें dielectric constant इंसर्ट कर दिया। इंसर्ट करने के बाद सपोज कर लीजिए कि इसका जो पोटेंशियल है वो V डैश आता है, V डैश हम लोग मान सकते हैं, और दोनों का पोटेंशियल होगा V डैश। अब दोनों का चार्ज लिखेंगे, तो अब दोनों का चार्ज अगर लिखेंगे तो Q1 कैसे लिखोगे, तो Q1 बराबर लिखोगे, इसको Q डैश मान लें, Q1 डैश, Q1 डैश जो लिखेंगे वो two C into V dash लिखेंगे, और Q2 डैश कैसे लिखेंगे, इसका capacitor जो है वो K टाइम्स C हो जाएगा, तो K इंटू C और पोटेंशियल डिफरेंस इसका V हो जाएगा, V डैश, क्योंकि V डैश है पोटेंशियल। तो चेंज करने से क्या हुआ, यहाँ पर डाइलेक्ट्रिक भरने से क्या हुआ, इसका capacitance जो हो गया वो के सी हो गया, ठीक है। तो ये लॉजिक है इसका। तो टोटल चार्ज अब कितना हो जाएगा, Q डैश बराबर इन दोनों को ऐड करेंगे तो सी वी डैश कॉमन ले लीजिए, तो ये हो जाएगा टू प्लस के, ठीक है। तो चार्ज हमारा क्या होना चाहिए, कंजर्व रहना चाहिए, तो Q डैश की वैल्यू Q के बराबर होना चाहिए, दैट मीन्स इसको C थ्री सी वी के बराबर कर दिया। तो जब थ्री सी वी के बराबर किया, इधर इधर हो गया हमारा C V dash two plus K, और राइट लेफ्ट साइड में थ्री सी वी है। सी से सी कैंसिल हो गया, तो यहाँ पर हमारे पास वी डैश हम लोग फाइंड करना है, V dash is equal to three V divided by K plus two. Option second सही है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।